हेलो गुड बारिंग स्टूडेंट आज हम लोग इंग्लिस क्रामर पढ़ने जा रहे हैं चैप्टर 3 निगेटिव संटेंस ठीक है हम लोग जानते हैं कि पॉजर्टिव और निगेटिव पॉजर्टिव मिन्स जिसमें हम लोग की सही चीज़े सुचते हैं सही चीज़े बोल क्रणी Ioupe conservative होता है जिसमें हम करने के में सक्षम होते हैं और वही उसका अपुजर्ट हो जाता है निगेटिव तिस नहीं कर सकते हैं कोई काम को दिया जारा है तो आपको लगता है नहीं एक हमसे या मुझे नहीं होगा तो जो काम आपसे नहीं होने वाला होता है या जो आप काम कर नहीं सकते हैं उससे हम लोग निगेटिव कहते हैं तो यहां हम लोग निगेटिव संटेंस के बारे में पढ़ेंगे ठीक है यहां complete this sentence कुछ sentence दिए वह हैं जिसे कि आपको complete करना है यह आप खुद ही complete किजिएगा जैसे I do not like क्या आपको नहीं पसंद है I am not allowed to आपको क्या नहीं allowed है तो यह जो sentence है इसे आप खुद ही क्या किजिएगा complete किजिएगा ठीक है अब देगे देखें sentence that have not or no in them are called negative sentence ठीक है हम देखेंगे negative sentence किसे कहते हैं ठीक है तो sentence that have not or no in them are called negative sentence ठीक है अब यहाँ देखें read this story इस story को आपको क्या करना है read करना है पढ़ना है और underline the negative sentence इस story को आपको पढ़ना है और इस story में जहां भी आपका negative होगा उसे क्या करना है underline करना है तो negative अगर positive रहेगा तो हम लोग yes करेंगे और negative रहेगा तो हम लोग no or not का use करते हैं जहासा कि हम लोगों ने यहां पढ़ा है sentence that have not or no जहां पे not or no होगा वो हमारा negative sentence हो जाएगा तो इस story को हम पढ़ेंगे और इस story में जहां भी हमारा no or not होगा उसे हम लोग क्या करेंगे अंडर लाइन करेंगे ठीक है दुरूब कम हेर ममी is called calling you said tanu you must take a bath I do not want to take a bath ठीक है not यहां पे है तो not हमारा क्या हो गया negative sentence हो गया तो not को हम लोग क्या कर देंगे अंडर लाइन करेंगे ठीक है said drog stamping his foot but we have to go to school hurry up said tanu I do not ठीक है I do not तो यहां पे do not क्या हो जाएगा negative sentence है इसे हम क्या करेंगे अंडर लाइन कर देंगे want to go to school I cannot go I am not ready I am not ready यानि कि मैं ready नहीं हूँ तो not हमारा क्या हो गया negative sentence हो गया इसलिए not को हम लोग क्या कर देंगे अंडर लाइन करेंगे sad drog well I am going sad tanu mommy is going to pick me up after school see and I are going to the cinema we are not taking you not यहां फिर negative हाग गया मेरा not को हम लोग क्या कर देंगे underline कर देंगे you can stay at home with Bheem Singh oh sad drog let us to go to school I can take a bath now is mommy going to buy is us ice cream too तो हमने देखा कि जहां पे not था जहां पे no था उसे हम लोगों ने underline किया तो उसे हम लोगों ने underline इसलिए किया क्योंकि वो हमारा negative sentence था ठीक है अब आगे देखिए read the sentence current is happy current is not happy तो यह हमारा positive sentence है और यह हमारा negative sentence है क्योंकि current is happy यानि कि current जो है वो happy है खुश है ठीक है और यहां पे हमारा हो गया current is not happy इसका मतलब करन जो है वो खुश नहीं है ठीक है तो यहां पे आपको कुछ दिए वह हैं जिसमें कि आपको not or no लगा कर इस sentence को complete करना है ठीक है make these sentence negative while adding not or no in the correct place ठीक है आपको इसमें कहां पे not होगा और कहां पे no होगा इसे लगाना बताना है और इससे आप लोग coffee में कीजेगा ठीक है यह मैं बता दे रही हूँ और इसे आप लोग क्या कीजेगा इसे आप लोग coffee में कीजेगा ठीक है I am hungry I am not hungry ठीक है यह हमारा positive sentence है और इसे हमें negative में बनाना है तो I am hungry I am not hungry ठीक है I am old I am not old mother is drinking coffee mother is not drinking coffee Radhika is playing her room Radhika is not painting her room ठीक है she is sleeping she is not sleeping I am trusty I am not trusty there is ice cream in the fridge there is no ice cream in the fridge I am scared of the dark I am not scared of the dark ठीक है अब यहां देखे तनु एंड टीना आर टॉकिंग तनु और टीना जो है वो आपस में क्या कर रही है बात कर रही है तनु likes to say no to everything टीना से तनु जो भी जवाब दे रही है